Hello friends, welcome to S H fashion world. आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। देखिए ट्री की शेप में आपको डिज़ाइन दिखेगा, ये देखिए, और साथ में इसमें जालीदार डिज़ाइन भी है, ओपन बार वाला पैटर्न है। ये देखिए खुलने पे आपका डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखेगा, बिल्कुल अलग तरीके से मैंने इस डिज़ाइन को बनाया हुआ है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं इस डिज़ाइन को बनाना। right side से देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखता है और रॉन्ग साइड से देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपने सिक्स के मल्टीपल में फंदे रखने हैं, प्लस आपको बाद में उसमें तीन कर लेना है, जमा आपको बाद में उसमें तीन कर लेना है। सिक्स के मल्टीपल में फंदे रखने हैं और प्लस आपको थ्री कर लेना है। जैसे कि देखिए मैंने आपको फिफ्टीन फंदों पे डिज़ाइन बना करके बताऊंगी। अभी फिफ्टीन फंदे मैंने अपनी सिलाई पे लगाए हैं और छह से गुणा करके बारह और प्लस उसमें तीन करके पंद्रह फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। अगर इस तरह से आप फंदे डालोगे तो आपका जो डिज़ाइन है वो सेट हो जाएगा। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो देखिए ये हमारी रो वन है, right side से सीधी तरफ से पहली रो सेम इसी की तरह आपको बनानी है। रो थ्री भी सेम बनानी है, इसलिए इस रो को ध्यान से देखिएगा। देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उतारा, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू, धागा पीछे करेंगे। अब इसके बाद यहां से हमने अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। क्या रिपीट करना है, तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, टू थ्री, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, वन टू थ्री। तो सारी रो में हमने यही छह फंदे रिपीट करने हैं, तीन फंदे सीधे, तीन उल्टे। देखिए तीन फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे। लास्ट में देखिए हमारे पास ये तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, धागा आगे लाके दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन और ये टू, और धागा पीछे करेंगे, लास्ट के फंदे को हमने सीधा बना लेना है। तो रो थर्ड भी सेम आपको इसी तरह से बनानी है, ठीक है। जैसे हमने ये पहली रो बनाई वैसे ही आपको रो थर्ड भी बनानी है। अब आ जाइए रो टू पर रॉन्ग साइड से, तो रो टू को भी ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी की तरह आपको रो फोर भी बनानी है। पहला फंदा देखिए इसमें उल्टा उतारा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे सॉरी तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। और दूसरा तरीका अगर आपको बता दूं तो जो फंदा जैसे दिख रहा है उसको वैसे ही बनाना है। अब यही छह फंदे हमने रिपीट करने हैं, तीन फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे। जो right side से हमने सीधे बनाए थे वो रॉन्ग साइड से उल्टे हो जाएंगे और जो रॉन्ग साइड से उल्टे बनाए थे सॉरी जो right side से उल्टे बनाए थे वो रॉन्ग साइड से सीधे हो जाएंगे। और लास्ट में देखिए तीन फंदे बचेंगे, दो हम सीधे बनाएंगे, वन टू, और लास्ट के फंदे को हमने उल्टा बना लेना है। तो देखिए सेम इसी की तरह आपको रो थर्ड भी बनानी है रो वन की तरह, और रो फोर आपको रॉन्ग साइड से रो टू की तरह बनानी है। अब आ जाइए रो फाइव पर, right side से पांचवी रो सीधी तरफ से ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा देखिए सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आगे वाले जो दो फंदे हैं, वन ये के उल्टा और एक के सीधा, इन दोनों का हमने एक फंदा बनाना है और ये हम आगे की तरफ से सिलाई को डालेंगे, फिर इन दोनों का एक फंदा बना लेंगे। अब यहाँ से देखिए धागे को घुमाना है, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर से जाली डालेंगे। अब आगे वाले जो देखिए दो फंदे हैं, अब देखिए यहाँ से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये धागे को घुमाया हमने, अब ये के सीधा फंदा, एक के उल्टा फंदा, इन दोनों का हमने पीछे की तरफ से दो का एक कर लेना है। दो का एक कर लिया, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब ये आगे वाले जो दो फंदे हैं देखिए इन दोनों का दो का एक करना है। ये देखिए इस तरह से दो का एक कर लेंगे, फिर धागे को घुमाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। तो सारी रो में देखिए हमने यही इसी तरह से इस डिजाइन को बनाना है, ठीक है। छह फंदों का डिजाइन है, यही हमने रिपीट करना है। फिर से देखिए धागे को घुमाएंगे, आगे वाले जो दो फंदे हैं इन दोनों का दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से, फिर एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर धागे को घुमा के एक फंदा सीधा बनाएंगे। इस तरह से हम इस डिजाइन को बनाएंगे। अब लास्ट में देखिए हमने दो का एक कर लिया, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे और लास्ट के फंदे को हमने सीधा बना लेना है। अब आ जाइए रो सिक्स पर रॉन्ग साइड से पहला फंदा उल्टा उतारा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। यही हमने पूरी रो में रिपीट करना है। पांच फंदे हमारे उल्टे बन रहे हैं और एक फंदा सीधा बन रहा है। एक दो तीन चार पाँच, और धागा पीछे, एक फंदा सीधा, और लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचेगा, इसको हमने उल्टा बना लेना है। अब आ जाइए रो सेवन पर right side से सातवीं रो सीधी तरफ से पहला फंदा देखिए इसमें सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब आगे वाले जो दो फंदे हैं देखिए वन, एक ही उल्टा और एक ही सीधा, इन दोनों का हमने दो का एक करना है आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए इस तरह से, सॉरी धागा पहले पीछे की तरफ रखेंगे, ये दो का एक कर लिया इस तरह से, फिर धागे को घुमाना है, तीन फंदे सीधे बनाने हैं, वन टू थ्री। फिर देखिए फिर से धागे को घुमाएंगे, आगे वाले जो दो फंदे, सॉरी दो नहीं, यहाँ पर तीन फंदों का हमने एक फंदा बनाना है। अब ये बीच में जो उल्टा फंदा है इसको हम आगे लाएंगे, इस तरह से आगे लाएंगे, ये आगे लाया। अब इन तीनों का हमने पीछे की तरफ से एक फंदा बना लेना है, ये देखिए।
इस तरह से हम ये करेंगे। तो देखिए ये जो शुरू के दो फंदे हैं, इनको छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। क्या रिपीट करेंगे? देखिए धागे को घुमाना है, तीन फंदे हमने सीधे बनाने हैं, वन टू थ्री, फिर यहाँ पर फिर से धागे को घुमाएँगे और देखिए यहाँ पर हमारे जो लास्ट में अभी हमारे पास यहाँ पर दो फंदे हैं, दो का करेंगे, लेकिन जब हम बीच में बनाएँगे तो तीन फंदे हमारे यहाँ पर होंगे। तो ये बीच वाला फंदा आगे लाएँगे, फिर पीछे की तरफ से तीन का एक करेंगे। तो लास्ट में क्या करना है, धागे को घुमाया, अब ये जो आगे वाले दो फंदे हैं इन दोनों का हमने पीछे की तरफ से दो का एक कर लेना है और लास्ट के फंदे को हमने सीधा बना लेना है। अब आ जाइए रो एट पर रॉन्ग साइड से, तो इसको पूरा हमने उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। अब रो नाइन पर आ जाइए right side से, तो उसको पूरा हमने सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। रो नाइन right side से पूरी हमारी सीधी पड़ेगी। अब रो टेन पर आ जाइए रॉन्ग साइड से, तो रो टेन रॉन्ग साइड से पूरी हमने उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करना है। सेवन पर right side से, तो यहाँ पर हम ये डिज़ाइन थोड़ा सा शिफ्ट करेंगे। अब ये वाला जो डिज़ाइन हमारा यहाँ पर आएगा और ये वाला जो उल्टे फंदे हम बना रहे थे वो ये हमारे उल्टे बनेंगे। तो देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उतारा, दो फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये तीन फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। अब यही छह फंदे हमने रिपीट करने हैं और इसी की तरह आपको रो थर्टीन भी बनानी है, ठीक है। तीन फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे। अब लास्ट में देखिए हमारे पास ये तीन फंदे बचेंगे, तीनों हमने सीधे बनाने हैं। अब रो ट्वेल्व पर आ जाइए रॉन्ग साइड से, इसी की तरह आपको रो फोर्टीन भी बनानी है। पहला फंदा उल्टा उतारा, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे। तो यही छह फंदे हमने रिपीट करने हैं, ठीक है। सेम वैसे ही हमने बनाना है, तो इसी की तरह बना लीजिए रो फोर्टीन तक। फिर मैं बताती हूँ आपको रो फिफ्टीन हमने किस तरह से बनानी। अब आ जाइए रो फिफ्टीन पर right side से। देखिए पहला फंदा इसमें सीधा उतारा, अब एक फंदा पहले सीधा बना लेंगे। अब आगे वाले जो दो फंदे हैं देखिए इन दोनों को सबसे पहले हम यहाँ पर जाली डालेंगे। जाली डालने के लिए हम धागे को घुमाएँगे। अब आगे वाले जो दो फंदे हैं इन दोनों का हमने पीछे की तरफ से दो का कर लेना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे ले जाएँगे। अब आगे वाले दो फंदों का फिर से हमने दो का एक करना है, लेकिन ये हम आगे की तरफ से दो का एक करेंगे।
फिर धागे को घुमाएँगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। तो ये शुरू के दो फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। देखिए धागे को घुमाएँगे, आगे वाले जो दो फंदे हैं, एक उल्टा एक सीधा, इन दोनों का पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे। अब इन दो फंदों का फिर से हमने दो का एक करना है, लेकिन इस बार हम आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागे को घुमाएँगे और लास्ट के दो फंदे भी हम सीधे बना लेंगे। अब आ जाइए रो 16 पर रॉन्ग साइड से, तो पहला फंदा इसमें उल्टा उतारा। अब सेम वैसे ही करेंगे, देखिए वन टू थ्री, तीन फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बनाए, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर वैसे ही पांच फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, दो तीन चार पाँच, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। और लास्ट में देखिए हमारे पास ये चार फंदे बचेंगे, तीन हम ये उल्टे बनाएंगे और लास्ट के फंदे को भी हम उल्टा बना। तो अब आ जाइए रो 17 पर right side से, पहला फंदा देखिए इसमें सीधा उतारा, फंदा देखिए इसमें सीधा उतारा। अब ये दो फंदे हम सीधे बना लेंगे, वन और ये टू, दो फंदे सीधे बना लिए। अब यहाँ पर हमने जाली डालनी है, जाली डालने के लिए धागे को इस तरह से घुमाएंगे। आगे वाले जो तीन फंदे हैं इन तीनों में जो बीच वाला फंदा है इसको हम आगे लाएंगे और फिर इन तीनों को हमने पीछे की तरफ से तीन का एक बना लेना है। इस तरह से तीन का एक बना लिया। फिर जाली डालेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री। अब देखिए यहाँ पर ये जो शुरू के तीन फंदे हैं इनको छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। देखिए धागा को घुमाएंगे, आगे वाले जो तीन फंदे हैं इसमें सेंटर के फंदे को हम आगे लाएंगे और इस तरह से डालेंगे। अब इन तीनों का हमने पीछे की तरफ से तीन का एक बना लेना है इस तरह से। फिर धागे को घुमाएंगे और लास्ट के तीन फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। अब आ जाइए रो 18 पर रॉन्ग साइड से, इसको पूरा हमने उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करना है। और उसके बाद रो 19 हमने right side से सीधी बना लेनी है और रो 20 हमने रॉन्ग साइड से उल्टी बना लेनी है। तो ये तीन रो आप कंप्लीट कर लीजिए। तो अब देखिए 20 रो बनाने के बाद हमारा डिज़ाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही 20 रो हम बनाते जाएंगे, रो 1 से लेके रो 20 तक हमने बनाते जाना है और हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन जैसा आप देख रहे हो कुछ इस तरह से बनता जाएगा। डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।